नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से परिणाम करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का अगस्त 2021 का राशिफल क्या होगा उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले ग्रहों के जो राशांतर है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आपके राशि का जो स्वामी है बुध, वो आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 9 तारीख के बाद ये आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक 27 तारीख के बाद ये स्वयं के राशि में राशि में आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो ये जो इसका जो भ्रमण होगा आपके द्वितीय भाव में, वो वैसे देखा जाए तो काफी अच्छा, महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। पैसे के बारे में कुछ अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं। दिनांक 9 तारीख से लेकर 26 तारीख तक यह जो बुध है वो आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। तो 9 तारीख से लेकर 26 तारीख तक का जो समय है उसमें आप काफी ज्यादा बिजी साबित होंगे। जो भी आपके महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। एक तरह से अगर कहा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है आपके लिए काफी ज्यादा बिजी शेड्यूल साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है आप हाथ में ले सकते हो। आपकी ट्रैवलिंग वगैरह भी काफी हो सकते हैं हो सकते हैं और जो भी डॉक्यूमेंटेशन के बातें हैं या फिर काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार 27 तारीख के बाद का जो समय, जिस समय के बाद ये जो बुध आपके जैसे ही चतुर्थ भाव में आ जाएगा तो घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। उसके बाद ये जो दौड़ धूप होगी करीबन 9 तारीख से लेकर 26 तारीख तक, तो वो उसके कारण आप थोड़ा सा आराम करना पसंद करोगे 27 तारीख के बाद। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव का जो स्वामी है जो कि रवि है वो आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है। 17 तारीख के बाद ये आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। तो जैसे मैंने बुध के भ्रमण के बारे में कहा था कि ये स्वयं के राशि में भ्रमण करेगा 17 तारीख के बाद, जो कि आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण का बातें होंगी, क्योंकि जो भी आप काम हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। हालांकि आपकी जो राशि है वो बहुत बार एक बार में कई ज्यादा काम सोचती भी है और करती भी है, लेकिन कई दफा ऐसा अनुभव होता है कि सभी काम पूरे नहीं होते। लेकिन इस महीने में जैसे कि आपका तृतीय तृतीय भाव में आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है तो वो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। तो जो भी महत्वपूर्ण काम है जैसे मैंने शुरुआत में कहा वो आप हाथ में ले सकते हो।
उसी प्रकार अगर आपकी लव लाइफ, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर के लव लाइफ अगर देखी जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा हद तक नॉर्मल रहेगी, क्योंकि जो शुक्र है ये शुक्र आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और दिनांक 12 तारीख के बाद ये आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। यद्यपि ये पंचम भाव से आप व्यय भाव में भ्रमण होने के कारण भी इसके कोई नेगेटिव इफेक्ट्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। आपके घर, घर के जो लोग होंगे उनके साथ आपके हार्मनी जो है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसके बाद हम चर्चा करेंगे, आप अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके बारे में, तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हार्मनी है वो नॉर्मल नहीं रहेगी। छोटी-मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है या फिर आप दोनों में ऐसी कोई बात हो सकती है जिसकी वजह से थोड़ा-सा विसंवाद जिसे हम कहते हैं, विवाद वगैरह हम कहते हैं, वो बातें हो सकती हैं। इसके बाद हम चर्चा करेंगे आप जो भी काम करते हो उसके संदर्भ में। तो काम के बारे में, मंगल के बारे में अगर देखा जाए तो मंगल आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, तो काम के सिलसिले में आपको घूमना फिरना पड़ सकता है या फिर थोड़ा काम या फिर थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको ज़्यादा दी जा सकती है। बस उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है। स्वास्थ्य के बारे में अगर देखा जाए तो स्वास्थ्य के छोटी-मोटी दिक्कतें आपके लिए सामने आ सकती है, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। लेकिन मोटे तौर पर अगर कोई, अ, कोई बड़ी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं आएगी। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए दौड़ धूप वाला ज़्यादा होगा। आपको बहुत काम करना होगा और वो काम पूरे पूरा होते हुए नजर आएंगे, क्योंकि आपके राशि से ये जो दौड़ धूप है, ये जो घूमना फिरना है, वो इतना एक्सपेक्ट किया नहीं जाता, क्योंकि जो फिजिकल वर्क है वो आपकी राशि करने में इतनी सक्षम नहीं है। लेकिन इस महीने में वो आपको करने पड़ सकते हैं, लेकिन उसके पॉजिटिव परिणाम आपको जरूर मिलेंगे। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योग जो होते हैं उनके जो परिणाम होते हैं उसके संदर्भ में। तो दिनांक 1 तारीख को रवि और बुध की युति होने जा रही है आपके द्वितीय भाव में, और एक ही तारीख को बुध और शनि का प्रतियोग भी होने जा रहा है। तो देखिए, दो तीन बातें हैं। आपके घूमने फिरने के लिए पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं 1 तारीख को, और दूसरी ज्यादा महत्वपूर्ण बात, पैसे ज्यादा खर्च होने के कारण स्ट्रेस ज्यादा आ सकता है 1 तारीख को। तो 1 तारीख के दरमियान जो कालावधि है थोड़ा सा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकता है। उसी प्रकार 2 तारीख को रवि जो कि आपके द्वितीय भाव में है, उसके साथ आपके अष्टम भाव का जो शनि है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो अगर आपके भाई बहन हैं या फिर उनसे कुछ बात या फिर अनबन हुई है तो वो अनबन इस तारीखों के दरमियान 2 तारीख के आसपास वो अनबन ज्यादा होने की संभावना है। तो आपने, आपके जो भावनाएं हैं उसके ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल रखना ज्यादा आवश्यक होगा। खास करके आपसे उम्र में जो बड़े होंगे उनके साथ, आपके जो भाई बहन उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार वगैरह होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं।
उसी प्रकार करीबन तीन तारीख को शुक्र और हर्षल का त्रिकोण योग होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके तृतीय भाव में है, उसके साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब ये जो ग्रह योग है आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। तीन तारीख के आसपास ये ग्रह योग होगा और उसके जो परिणाम है वो करीबन तीन, दो, तीन और चार तारीख को मिलने की संभावना काफी ज्यादा है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं या फिर नए रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो यह जो कालावधि है आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा, बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी होगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो करते हो तो ये दो तीन दिन आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। उसी प्रकार बुध जो कि आपके द्वितीय भाव में है, उसके साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वो केंद्रीय योग करने जा रहा है। इसका जो इसकी जो तारीख है वो करीबन तीन, चार, पाँच तारीख को इसके जो परिणाम है वो आपको मिल सकते हैं। तो इसके दरमियान भी थोड़ा सा स्ट्रेस आपको आ सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर अनबन हो सकती है और उसका जो रीजन होगा, उसका जो कारण होगा वो पैसों का ज्यादा होने की संभावना है संभावना है। तो इसकी वजह से छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार वगैरह होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। उसी प्रकार रवि जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वो केंद्र योग करने जा रहा है। तो यहाँ पर भी अगर आप घूमना घूमना फिरना चाहते हो या फिर उस समय मतलब करीबन पाँच, छः और सात तारीख में अगर आपकी कोई ट्रैवलिंग होती है तो थोड़ा सा उसके ऊपर ध्यान रखना ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक नौ तारीख को शुक्र जो कि सिंह राशि में, उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। ये जो तारीख है वो करीबन पाँच, छः और सात तारीख की है, तो उसमें थोड़ा सा खुद के ऊपर थोड़ा सा नियंत्रण रखिए। घर के जो लोग हैं या फिर घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर छोटी मोटी तकरारें हो सकती है, लेकिन खुद पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना आपको ज्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक बीस तारीख को बुध जो कि सिंह राशि में आपके चतुर्थ, आपके तृतीय भाव में, उसके साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब यह जो कालावधि है उन्नीस, बीस और इक्कीस काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा महत्व महत्वपूर्ण के साथ शुभ फलदायी भी होगा। जो भी आप काम हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। तो इन दिनों में, तीन दिनों में मतलब उन्नीस, बीस और इक्कीस, अगर आप कोई काम अगर आप हाथ में लेते हो तो वो पूरे होने की काफी अच्छी संभावना बनती है। उसी प्रकार दिनांक बाईस तारीख को मंगल और हर्षल का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। इसका जो प्रभाव देखा जाएगा इस ग्रह योग का वो इक्कीस, बाईस और तेईस तारीख को देखा जाएगा। यहाँ पर जो जो मिथुन राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए जो तीन दिन है इक्कीस, बाईस और तेईस बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। उनको जॉब मिलने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। उसी प्रकार जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर के जो लोग होंगे वो आपके लिए काफी ज्यादा मददगार भी साबित होंगे। उसी प्रकार शुक्र जो कि आपके कन्या राशि में भ्रमण करेगा, उसके साथ शनि जो कि आपके अष्टम भाव में है, उसका नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग होने जा रहा है। इस योग का जो कालावधि या फिर प्रभाव होगा वो करीबन 22, 23 और 24 तारीख को देखा जाएगा। तो इसके दरमियान आपके जो घर के लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं वहाँ पर भी जो अनुभव है वो काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे। तो ये जो कालावधि है आपके लिए शुभ फलदायी होगा। उसी प्रकार बुध जो कि आपके चतुर्थ भाव में, तृतीय भाव में है, उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो इस कालावधि में करीबन चौबीस, पच्चीस और छब्बीस इस तीन दिनों में छोटी मोटी बातें जो भी होगी उसके ऊपर थोड़ा सा नियंत्रण, आपके ऊपर स्ट्रेस वगैरह आने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। और इसका जो कारण होगा, क्योंकि आपकी जो राशि है छोटी मोटी बातों को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले लेती है, बस वही कारण होगा। सिर्फ यहाँ पर एक बात ध्यान में रखिए कि आपको कोई फंसा नहीं रहा है, क्योंकि आपकी जो राशि है ट्रस्टवर्दी भी है, सामने वाले पर जल्दी से भरोसा कर लेती है। उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिए। सर जो कालावधि होगा वो करीबन 24, 25 और 26 तारीख का होगा। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस है वो 8 तारीख को है और जो पूर्णिमा है वो 22 तारीख को है। अमावस और पूर्णिमा ये जो दो दिन होते हैं काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो ज्यादा देखा जाता है। इस वजह से हम बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं और अगर आप भावनावश होते हैं तो भावनावश स्थिति में लिए गए निर्णय चूकने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। तो दिनांक 8 और 22 तारीख इसमें अमावस और पूर्णिमा है, किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना। तो दोस्तों ये था मिथुन राशि का अगस्त 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।